Hello everyone, welcome to Chanda'schatkare. आज की रेसिपी है vindi ki vujiya. यहाँ पे हमने एक प्याज लिया है, एक हरी मिर्च लिया है और यहाँ पे एक भिंडी, ये देखिए इसको हम एक नए तरीके से आज कट करेंगे। ये जो आप लाइन देख रहे हैं ना भिंडी की, बस यहीं पर ही चाकू को रखना है और टेढ़ा टेढ़ा रखते हुए ऐसे टेढ़ा टेढ़ा काटते रहना है। इस तरीके से कट करने से ना भिंडी की शेप बहुत अच्छे से निकल के आएगी और जब हम इसे बनाएंगे ना टेस्टी तो होगी, साथ में दिखने में भी वो सुंदर लगेगी। तो यहाँ पे हमने एक पाव भिंडी कट कर लिया, यानी ढाई सौ ग्राम भिंडी, और इधर हम प्याज को अब कट कर लेंगे। तो जब तक प्याज हमारी कट हो रही है, जल्दी जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और यूं ही मुझे सपोर्ट करते रहे, ताकि मैं भी इसी तरह मोटिवेटेड होते रहूँ और नए नए कुकिंग वीडियोस बनाते रहूँ आप सबके लिए। तो प्याज मिर्ची हमारी कट हो गई है देखिए। तो अब हम कढ़ाई में तेल गरम करके इसमें थोड़ा सा पचफोटन डाल देंगे और इसमें हरी मिर्च और प्याज डाल के अब इसे थोड़ा चला लेंगे। तब तक चलाएंगे जब तक प्याज थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, उसका कच्चापन ना चले जाए। देखिए प्याज हमारी अब होने ही वाली है। अब इसमें हम भिंडी डाल देंगे और इसे तब तक चलाएंगे जब तक भिंडी का जो लसलसापन है ना वो ना ख़त्म हो जाए। उसके बाद ही हम बाकी मसाले ऐड करेंगे। तो इसे हम ढक देंगे, थोड़ा पका लेंगे। ये देखिए भिंडी का जो लसलसापन है ना वो अब चले गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा चलाने के बाद इसमें हम अब स्वाद अनुसार नमक थोड़ा सा ऐड कर देंगे और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और लाल मिर्च हम आधा चम्मच से भी कम डालेंगे, क्योंकि हमने एक हरी मिर्च डाली है वो काफ़ी तीखी है। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं, अगर आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते हो तो। उसे फिर से थोड़ा चला लेंगे और इसे ये देखिए ढक के और एक दो मिनट पका लेंगे। तो भिंडी हमारी अच्छे से पक गई है और इसे अभी लो फ्लेम पे थोड़ा सा सेक लेंगे। ये देखिए भिंडी हमारी अच्छे से सेक गई है। अब इसे हम बाउल में निकाल लेंगे और इसे राइस यानी चावल, दाल, रोटी किसी के साथ भी आप ट्राई कर सकते हैं।